हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। तो देखिए यहाँ है कि दो तरह का गेहूं है, एक का जो रेट है सत्रह रुपये पर के जी है और दूसरा का रेट है बारह रुपये पर के जी। तो यहाँ आपको मिक्सचर जो का कॉस्ट हो गया, दोनों को हम जब मिलाए हैं तो उसका कॉस्ट हो गया वो साढ़े तेरह रुपया पर के जी हो गया। तो हम यहाँ वही फाइंड यहाँ फाइंड आउट करना है कि दोनों का किस रेशियो में मिलाया जाए। तो देखिए यहाँ टाइप वन है और ये है टाइप टू। एक टाइप वन जो है उसका सत्रह रुपये पर के जी है और इसका कितना है बारह रुपये पर के जी है। और दोनों को मिला है तो मिक्सचर का रेट कितना हो गया थर्टीन पॉइंट फाइव हो गया है। तो अब हम इसको रेशियो निकाल निकालना है तो आप क्या कीजिए थर्टीन पॉइंट फाइव में से ट्वेल्व माइनस कीजिए तो यहाँ कितना आ जाएगा वन पॉइंट फाइव आएगा और यहाँ कितना आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो आप इसे और सिंप्लीफाई कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा थ्री रेशियो सेवन निकल के यहाँ से इसका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ मैं आपको एक छोटा सा जानकारी दे देता हूँ कि जो हमेशा ये जो मिक्सचर है, मिक्सचर जो आता है, जो मिक्सचर का जो एक टाइप वन होता है एक टाइप टू, तो जो मिक्सचर का वैल्यू टाइप टाइप वन या टाइप टू कोई भी कोई एक इससे ज़्यादा होगा, कोई एक क्या होगा इससे ज़्यादा होगा और एक क्या होगा इससे क्या होगा कम हमें होगा हमेशा ऑलवेज। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए यहाँ आपको है कि एक लड़का है read three upon eleven part of the book इतना रीड करता है, तो वो टोटल और ये थ्री अपॉन इलेवन है, ये टोटल कितना है यहाँ, टोटल है आपको यहाँ है इलेवन है और रीड कितना करता है, रीड कितना किया मात्र थ्री पार्ट, मतलब अनरीड जो पार्ट है, जो रीड नहीं किया अनरीड पार्ट है, अनरीड पार्ट कितना हो गया एट हो गया। तो आपको यहाँ पर क्या है कि इफ़ द एक सौ six one hundred sixty pages are still remaining in the book, तो वो जो अनरीड पार्ट है वो अभी भी उसमें जो आठ पार्ट के बराबर है वो कितने के बराबर है एक सौ साठ पेज जो कि अभी बचा हुआ है वो पढ़ा नहीं है। तो यहाँ से आप एक पेज एक पार्ट का वैल्यू निकालिए तो कितना आ जाएगा टू जीरो। तो आपको यहाँ टोटल कितना ग्यारह, और फाइंड आउट क्या करना है हमको टोटल नंबर पेज, तो आप ग्यारह में ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी पेजेस उस बुक में हैं, जिसमें से वो एक सौ साठ अभी पढ़ा नहीं है और रिमेनिंग पढ़ चुका है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए A can complete a work in ten days. A दस दिन में काम करता है, बी इसी काम को कितने दिन में करता है, पंद्रह दिन में करता है। तो आगे आपको यहाँ है कि ए और बी दोनों मिलके, अब क्या है, दोनों मिलके काम कर, काम को कर रहे हैं। तो देखिए सब दोनों मिलके करना है तो सबसे पहले आप टोटल वर्क निकाल लीजिए। टोटल वर्क ये दोनों का एलसीएम ले लीजिए, तो ये हमारा क्या निकल के आ जाएगा, टोटल वर्क आ जाएगा। तो आपको ये कितना आ जाएगा, थर्टी यूनिट। यूनिट मान लीजिए, हम रिप्रेजेंट करने के लिए यू माने हैं, बाकी तो आपको थर्टी निकल के आएगा। तो देखिए टोटल थर्टी यूनिट काम है, ए दस दिन लगा लेता है काम करने के, तो एक दिन में कितना करेगा, थ्री यूनिट पर डे। इसी तरह बी कितना करेगा, टू यूनिट पर डे। आप थर्टी में पंद्रह से डिवीजन कीजिएगा तो कितना आएगा, टू आ जाएगा। अब यहाँ क्या बोला कि दोनों वर्किंग टुगेदर है, ए प्लस बी। देखिए ए कितना कर रहा है, तीन यूनिट, बी कितना कर रहा है, दो यूनिट, दोनों मिलके कितना कर लेगा, पाँच यूनिट पर डे। और A left after five days, मतलब पाँच दिन तक तो दोनों साथ में काम किया। जब एक दिन में ये पाँच बना रहा है तो दोनों मिलके पाँच दिन तक काम किया तो कितना बना देगा, फाइव इंटू फाइव, मतलब ये पच्चीस यूनिट जो काम है वो दोनों मिलके ये पाँच दिन में बना दिया है। और आपको क्या है, टोटल वर्क कितना है, थर्टी यूनिट है। थर्टी में सब ट्वेंटी फाइव माइनस कर दीजिए तो आपको ये कितना आ जाएगा, पाँच यूनिट बचेगा। ये जो पाँच यूनिट बचेगा ये आपको क्या हो जाएगा, रिमेनिंग वर्क होगा। ये रिमेनिंग वर्क, और रिमेनिंग वर्क ये जो पाँच यूनिट है बी के द्वारा कितने दिनों में किया जाएगा, यही यहाँ फाइंड आउट करना है। तो देखिए टोटल है पाँच यूनिट रिमेनिंग वर्क, बी एक दिन में दो यूनिट कर रहा है तो पाँच यूनिट कितने दिन में करेगा, ढाई दिन में। तो आप पाँच में दो से डिवीजन कर दीजिए तो यहाँ two and one upon two days में बी के द्वारा ये रिमेनिंग काम कर लिया जाएगा। यहाँ से आंसर निकल के आ गया। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए if the height of the equilateral triangle is, जो इसका हाइट है ये गिवन है, हाइट कितना गिवन है, two root three, two root three given है। तो देखिए इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होता है, वो सहारा उसका, उसका जितने भी साइड है इक्विलेटरल जो तीनों साइड है, ये साइड, ये साइड, ये साइड, ये तीनों साइड बराबर होते हैं, तीनों एंगल बराबर होते हैं, और एंगल का वैल्यू कितना होता है, सिक्सटी डिग्री ईच होता है। तो देखिए यहाँ आपको ये हाइट, ये हाइट ये गिवन है, ये टू रूट थ्री हाइट इसका क्या है, गिवन है टू रूट थ्री।
ये गिवन है, हाइट क्या है टू रूट थ्री। तो देखिए ये क्या है, ए है, ए है, ये ये भी क्या है, ए है। तो ये ये बीच में परपेंडिकुलर आया तो ये ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ए बाई टू हो जाएगा। तो देखिए हाइट है, आपको क्या निकालना है, साइड निकालना है, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया बराबर क्या होता है, एरिया बराबर आपको पता होगा root three upon four into भुजा स्क्वायर। तो देखिए हमको यहाँ एच गिवन है लेकिन हमको ए चाहिए, तो ए चाहिए तो देखिए आप पाइथागोरस प्रमेय लगा कर भी आप यहाँ से ए निकाल सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट एच का फॉर्मूला होता है, एच बराबर क्या होता है root three upon two A. ये पाइथागोरस से ही हम डायरेक्ट ये निकाले हैं। तो आप इसे अगर डायरेक्ट अगर एग्जाम के लिए अगर डायरेक्ट अगर याद कर लेंगे एच एच का फॉर्मूला, ये हर ये जनरल फार्मूला है, हर में एप्लीकेबल है। तो आप डायरेक्ट आप पुट कीजिएगा तो आपको यहाँ से ए का वैल्यू डायरेक्ट आपको कितना निकल के आ जाएगा, फोर। और फोर आ जाएगा तो आप इसको यहाँ फोर पुट कीजिएगा तो चार चौके सोलह और फोर फोर कैंसिल आउट हो गया फोर से फोर टाइम्स में, तो यहाँ से फोर रूट थ्री इसका एरिया निकल के आ जाएगा centimetre square. Four root three answer इसका आ गया। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए on selling a book now upon fourteen of the mark price. तो देखिए सी पी ऊपर लिख लीजिए, यहाँ एस पी लिख लीजिए और यहाँ लिख लीजिए मार्क प्राइस। तो देखिए इसमें क्या होता है ना कि इस टाइप के क्वेश्चन में आपको सबसे बड़ी बात होता है कि आपको क्वेश्चन किस लेवल पे समझ रहे हैं, आपको समझना अंडरस्टैंडिंग करना, तभी आप आगे कैलकुलेशन प्रोसीड कीजिएगा। नहीं तो पता चले कभी प्रॉफिट कभी लॉस, तो आपको समझ में नहीं आएगा कि आगे भी प्रॉफिट दिया फिर प्रॉफिट दे दिया, कितने बार प्रॉफिट कितने बार लॉस इसका होगा। तो इसके लिए क्या होगा कि आपको ट्रांसपेरेंसी होना जरूरी होता है। तो आपको ट्रांसपेरेंसी के लिए सबसे बेहतर तरीका बता रहे हैं, इसी तरीके को फॉलो कीजिए, कभी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ऊपर C P S P M P. तो देखिए वो बुक को क्या बेच रहा है, नौ बटा fourteen of the mark price, मतलब नौ बटा फोर्टीन ये जो है ये क्या फोर्टीन ये क्या है, इसका मार्क प्राइस का नौ नौवां हिस्सा बेच रहा है, नौ पार्ट में बेच रहा है। तो देखिए हम ये कह सकते हैं कि मार्क प्राइस फोर्टीन है, ये सेलिंग में कितना कर रहा है नौ, ऊपर कितना नौ पार्ट में बेच रहा है। तो उसको ऐसा करने पे ये जो ये फर्स्ट के अनुसार हमने डिराइव किया है, अब ऐसा करने पर उसको क्या होता है दस परसेंट का नुकसान होता है। तो दे देखिए दस परसेंट का नुकसान होता है तो दस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना दस होता है, और नुकसान क्या होता है कॉस्ट प्राइस पे होता है, ये अपॉन में जो सी पी होता है, तो ये, ये सी पी के नीचे टेन आ गया, इसको एक का नुकसान हो गया तो दस में एक घटा दिया तो नौ हो जाएगा।
तो देखिए दोनों से हम एक कॉमन निकाल के ले आएँगे, दोनों इक्वेशन को हमने कॉमन करके निकालेंगे। तो यहाँ क्या आ जाएगा, दस आ जाएगा, यहाँ नौ नौ दोनों में है, नौ ही कर लीजिए। और इनकेस कभी कभी अनइक्वल रहता है तो आप उसे मल्टीप्लाई करके इक्वल कर लीजिए। यहाँ ये सेम है तो आपको कुछ नहीं करना है, नौ, और इसका मार्क प्राइस कितना आ जाएगा, फोर्टीन। और आपको फाइंड आउट क्या करना है, एमपी और सीपी का रेशियो। तो एमपी कितना है, फोर्टीन, और सीपी यहाँ कितना है, टेन अपॉन टेन। तो आप इसे सिंप्लीफाई कीजिएगा तो यहाँ से कितना आ जाएगा, सेवन रेशियो फाइव, ये आपका निकल के यहाँ आंसर आ गया इसका। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए a boat takes four hours to cover बीस किलोमीटर डाउन स्ट्रीम। तो आपको डिस्टेंस बराबर पता होगा स्पीड इनटू टाइम, और डिस्टेंस कितना है बीस किलोमीटर, बीस किलोमीटर। लेकिन ये डाउन स्ट्रीम है, डाउन स्ट्रीम में क्या होता है, दोनों का स्पीड ऑफ बोट और स्पीड ऑफ करंट दोनों ऐड हो जाता है। तो स्पीड ऑफ बोट बी और स्पीड ऑफ करंट सी दोनों को हम ऐड कर दिए और दोनों को कितना लग रहा है, फोर आवर्स लग रहा है। तो देखिए यहाँ से बी और प्लस सी का वैल्यू निकल के आ जाएगा फाइव, इक्वेशन वन। इसी तरह आगे है कि उसको तीन घंटा लगता है नौ किलोमीटर अप स्ट्रीम में ट्रैवल करने में। तो अप स्ट्रीम का डिस्टेंस नौ है और अप स्ट्रीम में दोनों का स्पीड माइनस कर देते हैं, speed of boat minus speed of current. तो बी माइनस सी इंटू ये कितना लग रहा है, तीन घंटा, तीन कर दीजिए। तो यहाँ से आपको बी माइनस सी का वैल्यू निकल के आ जाएगा थ्री, ये इक्वेशन टू। आपको देखिए आप इसे डायरेक्ट आप सी मत काटिए, क्यों नहीं काटिए, क्योंकि आपको फाइंड आउट करना है करंट, बी नहीं निकालना है। तो आप डायरेक्ट ऐसा कीजिए, यहाँ प्लस कर दीजिए, यहाँ माइनस, यहाँ माइनस, साइन अपोजिट करके बी को काट दीजिए। तो आपको डायरेक्ट यहाँ से सी निकल के कितना आ जाएगा, पाँच में से आप तीन माइनस कर दीजिएगा तो कितना निकल के आ जाएगा यहाँ, ये दो आ, सॉरी यहाँ सी सी टू सी हो जाएगा, इधर कितना आ जाएगा टू, तो इस टू टू कैंसिल हो जाएगा, सी डायरेक्ट आपको निकल के आ जाएगा वन किलोमीटर पर आवर। यहाँ इसका आंसर निकल गया। अगर बी कहता तो आप डायरेक्ट प्लस माइनस सी था तो कैंसिल आउट कर सकते थे, लेकिन यहाँ आपको सी निकालना तो क्यों कीजिएगा, इससे क्या होगा कि आपका स्टेप ये, ये क्या होगा, स्टेप कम आपको प्रोसीड करना पड़ेगा रिजल्ट तक पहुँचने के लिए। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए सॉरी, देखिए selling price of chair is कितना है, उसका सेलिंग प्राइस कितना है, तेरह सौ छियासी रुपया है। और कॉस्ट प्राइस हमको पता नहीं है तो कॉस्ट प्राइस हम मान लेते हैं एक्स, उसको इस कॉस्ट प्राइस पे उसको लॉस पे बेचा है, अगर कितना लॉस परसेंटेज है तेईस परसेंट, तो हम ये कह सकते हैं कि टोटल अगर सौ परसेंट है वो तेईस परसेंट नुकसान पे बेचा तो उसको कितना कॉस्ट प्राइस जो है वो कितना हो जाएगा, सेवेंटी सेवन परसेंट।
मीन्स आपने सौ रुपया आपने कहीं इन्वेस्ट किया, सौ रुपया कोई चीज़ खरीदें, आप दूसरे को कितना, आप अगर तेईस परसेंट मतलब सतहत्तर रुपया में बेच दिए तो आपको कितना नुकसान हो गया, तेईस रुपया का। तो देखिए हम ये कह सकते हैं कि इसका कॉस्ट प्राइस एक्स है, इसका जो सतहत्तर परसेंट है, जो उसको एक्स का जो सतहत्तर परसेंट है उसके सेलिंग प्राइस के बराबर हो जाएगा। तो एक्स का आप सतहत्तर परसेंट निकालिएगा, जो कि नुकसान हुआ है सत्ताईस तेईस परसेंट का, अब बेचा कितना है सतहत्तर परसेंट में, तो एक्स का हम सतहत्तर परसेंट निकाल देंगे तो ये इसमें बेचा है और बेचने वाला रेट यहाँ तेरह सौ छियासी गिवन है, तो यहाँ से सतहत्तर से एटीन टाइम्स चला जाएगा, तो यहाँ से आपका एक्स जो कि इसका कॉस्ट प्राइस है वो कितना निकल के आ जाएगा, एटीन हंड्रेड आ जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए the ratio of age A और बी का रेशियो यहाँ आपको दिया गया है, ए और बी का कितना है रेशियो में है, तो हम एक्स के फॉर्म लेते हैं five x upon three x, और दोनों का सम का, दोनों का एज का हम सम करते हैं तो बहत्तर ईयर्स हो जाता है, तो पाँच एक्स और तीन एक्स दोनों का ऐड कीजिएगा तो एट एक्स हो जाएगा। ये कितना के बहत्तर के बराबर गिवन है, तो आप यहाँ से कैंसिल आउट कीजिएगा तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, और एक्स का वैल्यू यहाँ पुट कीजिएगा तो ये फोर्टी फाइव ईयर्स हो जाएगा ए का उम्र, और बी का कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। लेकिन आपको ये रेशियो कब बता रहे हैं, तीन साल बाद, तो यहाँ भी तीन ऐड कर दीजिए, यहाँ भी तीन ऐड कर दीजिए, तो ये कितना आ जाएगा, फोर्टी एट हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, थर्टी। आप सिक्स एट कैंसिल कीजिएगा तो आठ छः अड़तालीस, तो एट अपॉन फाइव यहाँ से ये इसका एज का रेशियो निकल के आ गया आंसर। चलिए हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए what is the compound compound interest आपको बताना है पाँच हज़ार पर, पाँच हज़ार रुपये पे आपको यहाँ कंपाउंड इंटरेस्ट बताना है। और ये क्या है, रेट क्या है, बारह परसेंट है पर एम लेकिन जो कंपाउंडेंट है हाफ ईयरली है, मतलब रेट अभी जो क्या है बारह परसेंट है, ये बारह परसेंट रेट है, ये क्या ईयरली है, लेकिन ये क्या आपको हाफ ईयरली बताना तो आपको रेट को आधा करना पड़ेगा, ये छः साल छः परसेंट हो जाएगा। लेकिन ये बारह परसेंट है एक साल के लिए, लेकिन ये डेढ़ साल के बताना है, तो जो छः परसेंट है जो आधा कर दिए वो कितना लगेगा, तीन बार लगेगा, छः माह ही तीन बार लगेगा, मतलब एक बार लग गया, दो, दो, दूसरा बार और तीसरा बार ये डेढ़ साल के लिए लगेगा। तो देखिए रेट को आप निकालने के लिए डायरेक्ट एक फार्मूला आता है, तीन साल के लिए थ्री इयर्स के लिए सी आर निकालने का फार्मूला होता है, क्या होता है आपको three A sorry थ्री ए, फिर यहाँ दो डिजिट पे कितना आ जाएगा, थ्री ए स्क्वायर का वैल्यू आ जाएगा। फिर ये लास्ट और जो दो डिजिट है यहाँ पर जो क्या हो जाएगा, ए क्यू का वैल्यू आ जाएगा। तो देखिए आप कैसे निकालिएगा, तीन साल का है छः, रेट क्या है छः परसेंट है। तो देखिए आप कैसे निकालिए, देखिए समझिए, दो डिजिट पर लिखना है वैल्यू को हमेशा। तो छः का आपकी की जगह तो दो सौ सोलह, तो लास्ट के दो डिजिट पर आप सोलह लिख दीजिए और दो आपके पास रह गया। अब क्या करना है, ए स्क्वायर मतलब छः छः छत्तीस तिहाई कितना हो जाएगा एक सौ आठ, एक सौ आठ में आप दो जोड़िएगा, आपको यहाँ भी दो डिजिट में लिखना है तो कितना हो जाएगा एक सौ दस, एक सौ दस का आप दस लिख दीजिए और एक ये आपको पास आपके रह गया। अब देखिए आप यहाँ डॉट है दशमलव है, आप यहाँ दशमलव लगा दीजिए और दशमलव के बाद जो भी रिमेनिंग है आप इसे तीन से मल्टीप्लाई कीजिए। मतलब देखिए ए आप मतलब जो ए सिक्स है तो छः तिया अठारह और पहले का कितना बचा एक, तो एक उन्नीस हो जाएगा। मीन्स आपका जो रेट है जो तीन साल का कंबाइंड फॉर्म में कितना आ जाएगा nineteen point one zero one six percent आपको रेट देना पड़ेगा पाँच हज़ार रुपया का कंपाउंड इंटरेस्ट के फॉर्म में। तो यही आपको पाँच हज़ार का और रेट कितना रुपया होगा फाइंड आउट करके देना है। तो देखिए पाँच हज़ार का आप सिंपल आप निकाल दीजिए, कितना है rate nineteen point one zero one six upon percent निकालिए तो यहाँ से कितना आ जाएगा, परसेंट हटाइएगा तो सौ और ऊपर का चार जीरो। तो आप इसे सिंप्लीफाई कीजिएगा तो सिंप्लीफाई करके आ जाएगा nine five five point zero eight रुपया आपको as a interest on five thousand amount, five thousand sum, sorry amount नहीं सम। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए यहाँ आपको, आपको पता होगा कि क्या होता है, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम पीरियड बराबर क्या होता है, प्रॉफिट। मीन्स जो इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम पीरियड का रेशियो होगा वही इसका क्या होगा, प्रॉफिट का रेशियो होगा। तो देखिए यहाँ रोहित जो है बिजनेस स्टार्ट किया है तो कितना इन्वेस्ट किया है, पचहत्तर हज़ार। और आफ्टर सम मंथ्स मतलब कुछ महीनों बाद सिमरन है उसको ज्वाइन करती है, ज्वाइन किया वो कितना साठ हज़ार से ज्वाइन किया। तो प्रॉफिट एट the end मतलब एक साल तक, मतलब देखिए रोहित तो शुरू से रहा लेकिन वो पूरा एंड तक मतलब वो पूरा एक साल वो कंटिन्यू रहा। तो देखिए इन्वेस्टमेंट इसका क्या है, पचहत्तर हज़ार इंटू ट्वेल्व, ये पूरे बारह महीना रहा क्योंकि end of the at the end of year लिखा है एक साल के अंत में। तो ये स्टार्ट किया और लास्ट तक मतलब ये बारह महीना रहा। और एस मतलब सिमरन कितना महीना रहा मुझे नहीं पता, यही हमको फाइंड आउट करना है तो हम इसको एक्स मान लेते हैं। तो देखिए यहाँ इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम पीरियड जो रोहित का होगा लेफ्ट साइड में वही उसका जो इन्वेस्टमेंट और टाइम पीरियड का रेशियो रोहित और सिमरन का होगा, वही उसका क्या होगा, प्रॉफिट का रेशियो होगा। तो देखिए यहाँ seventy five thousand into twelve कर लीजिए upon sixty thousand into X, ये क्या होगा, इन्वेस्टमेंट और टाइम पीरियड का रेशियो हो गया, इज इक्वल टू अब प्रॉफिट का रेशियो दोनों का ले लीजिए। तो प्रॉफिट का यहाँ रेशियो क्या है, थ्री रेशियो वन यहाँ गिवन है। तो देखिए आप यहाँ से सिंप्लीफाई कीजिएगा तो आपको एक्स का वैल्यू यहाँ से निकल के आ जाएगा फाइव, मीन्स ये फाइव क्या आया। अब देखिए क्वेश्चन में ध्यान दीजिए, कभी-कभी क्या पूछता है कि एक मतलब कितने महीने बाद ज्वाइन किया, तो ये तो हो जाएगा फाइव आंसर, लेकिन आपको फाइंड आउट क्या करना है कि कितने मंथ तक सिमरन रोहित के साथ ज्वाइन करके काम किए। तो ये तो पाँच महीने बाद ज्वाइन किए हैं ना, तो टोटल बारह महीने से आप पाँच घटा दीजिएगा तो ये सात महीने साथ में मिल के दोनों काम की है और पाँच महीने बाद ये ज्वाइन किए। तो इस टाइप का क्वेश्चन में आप इस चीज़ को हमेशा आप ध्यान दीजिएगा कि क्या क्वेश्चन में फाइंड आउट करना है। तो आशा करते हैं दोस्तों आप सभी को ये समझ में आया होगा। Thank you very much.